हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संतोष और अपने चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं। आज मैं पंजाबी तड़का कढ़ी की रेसिपी लेकर आई हूं दोस्तों, और ये बहुत ही बेहतरीन रेसिपी है। आप एक बार इसको ज़रूर बना के देखिएगा, आप इसका स्वाद भूल नहीं पाएंगे। और अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और साथ ही साथ फ्रेंड्स एक रिक्वेस्ट और है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो आइए हम स्टार्ट कर लेते हैं कि कढ़ी कैसे बनती है ये वाली। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने लस्सी ले ली है, लस्सी मतलब छाछ ली है मैंने, खट्टी दो तीन दिन पुरानी खट्टी छाछ ली है यहाँ पे आधा लीटर के करीब। और इसमें एक गिलास के करीब मैंने पानी डाल दिया है। और साथ ही साथ एक कटोरी में बेसन ले लूँ, यानी कि ये सौ ग्राम के करीब बेसन होगा, सौ ग्राम से थोड़ा बहुत कम हो सकता है। ज़्यादा गाढ़ी हमें ये कढ़ी नहीं बनानी है, अगर आपको गाढ़ी चाहिए तो थोड़ा बेसन बढ़ा सकते हैं। और लस्सी थोड़ी सॉरी फ्रेंड्स यानी कि छाछ थोड़ी सी खट्टी होनी चाहिए। अगर आप दही है तो दही भी दो तीन दिन पुराना ही लें, उसकी बहुत ही कढ़ी है जो कढ़ी है ये बढ़िया तब बन के तैयार होती है। तो यहाँ पे हम तड़का बनाते हैं। यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, आप रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, पर जो सरसों का तेल है उसमें ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। तो यहाँ पे ये तेल गर्म हो चुका है, इसमें मैं एक टीस्पून जीरा डाल दिया है। और फ्रेंड्स साथ में हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी राई, आधा टीस्पून के करीब राई डाल दी है, दो साबुत लाल मिर्चें और एक तेज़ पत्ता यहाँ पे मैं डालूँगी। और थोड़ी सी मेथी दाना, सूखा जो मेथी दाना होता है वो मैंने लिया है। और थोड़ी यहाँ हींग डालेंगे। हींग तो कढ़ी में बनती है दोस्तों, हींग तो ज़रूर डालते हैं, हींग के बिना तो कढ़ी स्वादिष्ट बनती नहीं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी हींग डाल दी है और इसको हम चला लेते हैं। और थोड़े से कढ़ी पत्ते लिए हैं। और साथ ही मैंने लंबा कटा हुआ मीडियम साइज़ का, बड़ा मीडियम का नहीं बड़े साइज़ का मैंने यहाँ पे प्याज ले लिया है और लंबा लंबा इसको काट लिया है। और इसको थोड़ा सा चला लेते हैं, ज़्यादा हमें इसको गलाना नहीं है प्याज को, बस हल्का सा ही भूनना है। और इसी के साथ हम डाल देते हैं दोस्तों थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पे अदरक लहसुन मैंने कूट ली थी और साथ में मैंने तीखी वाली हरी मिर्चें ली हैं, ये आप अपने स्वाद के अनुसार डाल लें जितना तीखा आपको चाहिए। और अभी यहाँ पे हम लाल मिर्ची पाउडर का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे, वो हम तड़का में करेंगे। तो यहाँ पे हमें लाल मिर्ची पाउडर नहीं डालना है। और थोड़ा सा यहाँ पे मैंने सौंफ ले ली है, सौंफ ज़रूर डालें। और साथ ही साथ मैं इसमें डालूंगी कुटा हुआ हरा सॉरी कुटा हुआ यहाँ पे मैं साबुत जो धनिया आता है फ्रेंड्स वो मैंने एक टीस्पून लिया है। और इसको हम चला लेते हैं। जो सौंफ और ये साबुत धनिया है इसका टेस्ट भी इसमें बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आएगा, तो आप स्किप ना करें। और इसको बराबर चला लिया है। और साथ में मैंने कुटी हुई काली मिर्च ले ली है आधा टीस्पून। और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, जितना गहरा कलर आपको कढ़ी का चाहिए उतना डाल दें। और साथ में धनिया पाउडर।
और इसको हम चला लेते हैं। बस ध्यान रखें कि लाल मिर्ची जो पाउडर है वो हम ऊपर से ही डालेंगे, अंदर इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे किंग मसाला लिया है, किचन किंग मसाला लिया है, आधा टीस्पून के करीब। और साथ में मैं यहाँ पे कसूरी मेथी डाल देती हूँ। कसूरी मेथी से भी बहुत ही फ्लेवर अच्छा आता है कढ़ी का। और इसको थोड़ी देर के लिए चला लेते हैं। और साथ में जो अभी मैंने ये मिक्सचर बना के रखा था लस्सी और बेसन का, वो मैंने डाल दिया है। और लगातार इसको चलाते रहना है दोस्तों। अगर इसको आपने लगातार नहीं चलाया तो कढ़ी फट जाएगी और फिर कढ़ी स्वादिष्ट बिल्कुल भी नहीं बनेगी। तो इसको लगातार उबाल आने तक लगातार पकाना है। तो यहाँ पे उबाल आ गया है और हम इसको अभी दस पंद्रह पंद्रह मिनट के लिए हम छोड़ देंगे धीमी आंच पे। और साथ में मैंने नमक डाल दिया है, नमक भी आप स्वाद के अनुसार डाल लें। और यहाँ पंद्रह मिनट हमारे हो गए हैं फ्रेंड्स पकते पकते कढ़ी को, और थोड़ी गाढ़ी भी हो गई है। मैं इसको ज़्यादा गाढ़ी नहीं करूँगी, अगर आपको गाढ़ी चाहिए तो थोड़ी और पका सकते हैं, पर बहुत ज़्यादा गाढ़ी अच्छी नहीं लगती है। तो यहाँ पे हम तड़का तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे देसी घी लिया मैंने दो टेबल स्पून के करीब। आप चाहें तो ऑयल भी ले सकते हैं, पर देसी घी का अलग ही मज़ा है। और इसको गर्म होने देते हैं। गर्म हो गया है, थोड़ा सा हम इसमें जीरा डाल देते हैं और साथ ही हम डालेंगे थोड़ी सी हींग और साबुत मिर्चें, लाल साबुत मिर्चें। और इसको थोड़ा सा हिला लेते हैं। ज़्यादा गर्म घी में हमें ये नहीं डालना है, नहीं तो ये जल सकता है। और इसके बाद हम डालेंगे फ्रेंड्स, थोड़ी सी हींग मैंने डाल दी है। और इसके बाद हम डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर। और लाल मिर्ची पाउडर घी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स, तभी हमें ये लाल मिर्ची पाउडर डालना है, वरना ये जो मिर्ची पाउडर है ये जल जाएगा। और थोड़ा सा हिला के इसको जल्दी जल्दी कढ़ी में डाल देना है। और ये हमारा तड़का रेडी हो गया। और अभी हम इसको कढ़ी पे डाल देते हैं। बहुत ही आसानी से जल्दी बन के तैयार होती है दोस्तों ये रेसिपी, और खाने में तो स्वादिष्ट और लाजवाब बनती है। तो एक बार इस रेसिपी को आप ट्राई ज़रूर करें और उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। और अगर पसंद आई है तो इसको लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ मैं। और ऊपर से थोड़ी सी आप कसूरी मेथी भी ज़रूर डाल दें।